प्यारे विद्यार्थियों, नमस्कार। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब तंदुरुस्त होंगे और पढ़ाई के प्रति भी आपका उत्साह कायम होगा। बच्चों, आज हम आठवीं कक्षा के विज्ञान का अध्याय सत्रह, तारे एवं सौर परिवार पढ़ेंगे। तो चलिए बच्चों, अब हम देखते हैं कि हम पहले क्या जानते हैं। बच्चों, रात्रि में आकाश में हमें क्या दिखाई देता है? हम किस ग्रह पर रहते हैं? सूर्य का प्रकाश पृथ्वी पर किस तरीके से पहुँचता है? चलिए बच्चों, अब हम देखते हैं कि इस अध्याय में हमने क्या पढ़ना है। चंद्रमा, तारे, तारामंडल और सौर परिवार। तो आइए बच्चों, इन सब के बारे में एक एक कर पढ़ना शुरू करते हैं। चंद्रमा की कलाएँ। बच्चों, प्रतिदिन रात्रि के समय चंद्रमा को देखो। यदि संभव हो तो एक पूर्णिमा से दूसरी पूर्णिमा तक अपनी नोटबुक में हर रात्रि को चंद्रमा की रूपरेखा खींचिए। पूर्णिमा के दिन से व्यतीत दिनों की संख्या को भी नोट कीजिए। यह भी नोट कीजिए कि आकाश के किस भाग में, अर्थात पूर्व में या पश्चिम में आपको चंद्रमा दिखाई दिया। बच्चों, चंद्रमा की कलाएँ क्या होती हैं? क्या चंद्रमा की आकृति में प्रतिदिन परिवर्तन होता है? हाँ, ऐसे भी दिन हैं जब चंद्रमा की आकृति पूर्णतः गोल दिखाई देती है और ऐसे भी दिन हैं जब स्वच्छ आकाश होने पर भी चंद्रमा को नहीं देखा जा सकता। तो बच्चों, उस दिन को जब चंद्रमा की पूर्ण चक्रिका दिखाई देती है, पूर्णिमा कहते हैं। प्रत्येक रात्रि को चंद्रमा का चमकीला भाग घटता चला जाता है और पंद्रहवें दिन चंद्रमा दिखाई नहीं पड़ता। इस दिन को अमावस्या कहते हैं। लेकिन अगले ही दिन चंद्रमा का एक छोटा सा भाग आकाश में दिखाई देता है। इसे हम बाल चंद्र कहते हैं। इसके पश्चात फिर प्रतिदिन चंद्रमा धीरे धीरे बड़ा होता जाता है और पंद्रहवें दिन एक बार फिर से हमें चंद्रमा का एक पूर्ण स्वरूप दिखाई देता है।
तो बच्चों, इस प्रकार पूरे महीने तक दिखाई देने वाली चंद्रमा के प्रदीप्त भाग की विभिन्न आकृतियों को चंद्रमा की कलाएँ कहते हैं। एक पूर्णिमा से दूसरी पूर्णिमा तक की अवधि 29 दिन से कुछ अधिक होती है। बहुत से कैलेंडर्स में इस अवधि को एक माह कहा जाता है। आइए बच्चों, हम यह जानने की कोशिश करते हैं कि चंद्रमा की ये कलाएँ क्यों दिखाई देती हैं। चंद्रमा सूर्य तथा अन्य तारों की भांति अपना प्रकाश उत्पन्न नहीं कर सकता है। हमें चंद्रमा इसलिए दिखाई देता है क्योंकि यह अपने पर पड़ने वाले प्रकाश को हमारी ओर परावर्तित कर देता है। इसीलिए बच्चों, हम चंद्रमा के उसी भाग को देख पाते हैं जिस भाग से सूर्य का परावर्तित प्रकाश हम तक पहुंचता है। चंद्रमा पृथ्वी की परिक्रमा करता है और पृथ्वी चंद्रमा सहित सूर्य की परिक्रमा करती है। चलिए बच्चों, चंद्रमा के पृष्ठ के बारे में जानते हैं। जब अंतरिक्ष यात्रियों ने चंद्रमा पर कदम रखा था तो उन्होंने चंद्रमा के पृष्ठ को धूल भरा तथा निर्जन पाया। उस पर विभिन्न आमापों के गर्त हैं। इस पर बहुत सी खड़ी ढाल वाले ऊंचे पर्वत भी हैं। इनमें से कुछ पर्वत तो ऊंचाई में पृथ्वी के सर्वाधिक ऊंचाई के पर्वतों के समान हैं। 21 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को 1969 को अमेरिका के अंतरिक्ष यात्री नील आर्मस्ट्रांग ने सबसे पहले चंद्रमा पर अपने कदम रखे। उसके बाद एल्विन एल्ड्रिन चंद्रमा पर उतरे थे। चलिए अब तारों को देखते हैं। आकाश में असंख्य तारे हैं। क्या सभी तारे एक तरीके से चमकीले हैं? क्या सभी तारों का रंग एक जैसा है? बच्चों, तारे अपना प्रकाश स्वयं उत्सर्जित करते हैं। सूर्य भी एक तारा है, लेकिन अन्य तारों की तुलना में इतना अधिक बड़ा क्यों दिखाई देता है?
क्योंकि तारे सूर्य की तुलना में लाखों गुना अधिक दूर हैं, इसलिए तारे हमें बिंदु जैसे प्रतीत होते हैं। सूर्य पृथ्वी से लगभग 15 करोड़ किलोमीटर दूर है। सूर्य के पश्चात दूसरा निकटतम तारा अल्फा सेंचुरी है। कुछ तारे तो इससे भी कहीं अधिक दूर हैं। बच्चों, इतनी अधिक दूरियों की लंबाई को हम एक अन्य मात्रक, जिसे हम प्रकाश वर्ष या लाइट ईयर कहते हैं, में व्यक्त करते हैं। यह प्रकाश के द्वारा एक वर्ष में चली गई दूरी है। चलिए बच्चों, ध्रुव तारे के बारे में बात करते हैं। ध्रुव तारा एक ऐसा तारा है जो पृथ्वी के अक्ष की दिशा में स्थित है और ये गति करता प्रतीत नहीं होता है। तारामंडल। तारे जुड़कर अलग-अलग आकृतियां बनाते हैं। पहचाने जाने योग्य आकृतियों वाले तारों के समूह को तारामंडल कहते हैं। बच्चों, प्राचीन काल में मनुष्यों ने आकाश में तारों को पहचानने के लिए तारामंडलों की अभिकल्पना की थी। तारामंडलों की आकृतियां उन व्यक्तियों की सुपरिचित वस्तुओं के सदृश थीं। सर्वविख्यात तारामंडलों में से एक विख्यात तारामंडल सप्तऋषि है। ओरियन भी एक अन्य विख्यात तारामंडल है जिसे हम सर्दियों में मध्य रात्रि में देख सकते हैं। यह आकाश में सर्वाधिक भव्य तारामंडलों में गिना जाता है। इसमें भी सात या आठ चमकीले तारे हैं। ओरायन को शिकारी भी कहते हैं। इसके तीन मध्य के तारे शिकारी की बेल्ट को निरूपित करते हैं। आकाश में सबसे अधिक चमकीला तारा सीरियस ओरायन के निकट दिखाई देता है। उत्तरी आकाश में एक अन्य प्रमुख तारामंडल कैसियोपिया है। कैसियोपिया सर्दियों में रात्रि के प्रथम पहर में दिखाई देता है। यह अंग्रेजी के अक्षर डब्ल्यू अथवा एम के बिगड़े रूप जैसा दिखाई देता है।
बच्चों, क्या आप जानते हैं किसी तारामंडल में केवल पाँच या दस तारे ही नहीं होते, इसमें बहुत से तारे भी हो सकते हैं। आइए बच्चों, अब हम सौर परिवार के बारे में जानते हैं। सौर परिवार सूर्य तथा इसकी परिक्रमा करने वाले खगोलीय पिंडों से मिलकर बनता है। इस परिवार में बहुत से पिंड हैं, जैसे कि ग्रह, धूमकेतु, क्षुद्र ग्रह तथा उल्काएं। सूर्य तथा इन पिंडों के बीच के गुरुत्वाकर्षण बल के कारण ये पिंड सूर्य की परिक्रमा करते रहते हैं। इसके अतिरिक्त आठ अन्य ग्रह हैं जो सूर्य की परिक्रमा करते हैं। सूर्य से दूरी के अनुसार इनके क्रम इस प्रकार हैं। सूर्य के सबसे नजदीक है बुध, जिसे हम मरकरी भी कहते हैं। उसके बाद है शुक्र या वीनस, फिर आती है हमारी पृथ्वी अर्थ, मंगल मार्स, बृहस्पति जुपिटर, शनि सैटर्न और यूरेनस तथा नेपच्यून। आइए बच्चों, हम एक-एक करके इन सभी ग्रहों के बारे में चर्चा करते हैं। सबसे पहला ग्रह है बुध या मरकरी। बुध ग्रह सूर्य से निकटतम ग्रह है। यह हमारे सौर परिवार का लघुतम सबसे छोटा ग्रह है, क्योंकि बुध सूर्य के अत्यधिक निकट है। इस कारण अधिकांश समय तक सूर्य की चकाचौंध में छिपा रहने के कारण इसका प्रेक्षण करना अत्यधिक कठिन है। तथापि सूर्योदय से तुरंत पूर्व और सूर्यास्त के तुरंत बाद इसे क्षितिज पर देखा जा सकता है। इसलिए यह वहीं दिखाई देता है जहां वृक्षों अथवा भवनों के द्वारा क्षितिज को देखने में कोई बाधा नहीं आती। बच्चों, बुध ग्रह का अपना कोई उपग्रह नहीं है। दूसरा ग्रह है शुक्र या वीनस। ग्रहों में शुक्र पृथ्वी का निकटतम पड़ोसी है। रात्रि में आकाश में यह सबसे अधिक चमकीला ग्रह है। कभी-कभी शुक्र पूर्वी आकाश में सूर्योदय से पहले दिखाई देता है और कभी-कभी सूर्यास्त के तुरंत पश्चात ये पश्चिमी आकाश में भी दिखाई देता है। इसलिए इसे प्राय प्रभात तारा अथवा सांध्य तारा भी कहा जाता है, यद्यपि यह तारा नहीं है।
शुक्र का भी अपना कोई उपग्रह नहीं है। इसको अपने कक्ष पर घूर्णन गति कुछ असाधारण है। यह पूर्व से पश्चिम की ओर घूर्णन करता है, जबकि पृथ्वी पश्चिम से पूर्व की ओर घूर्णन करती है। आइए अब बात करते हैं हमारे ग्रह की, यानी पृथ्वी या अर्थ। यह सौर परिवार का एकमात्र ऐसा ग्रह है जिस पर जीवन का अस्तित्व ज्ञात है। पृथ्वी पर जीवन विद्यमान होने तथा उसकी निरंतरता को बनाए रखने के लिए कुछ विशिष्ट पर्यावरणीय अवस्थाएँ उत्तरदायी हैं। इनमें पृथ्वी की सूर्य से उचित दूरी का होना भी सम्मिलित है, ताकि पृथ्वी पर सही ताप और जल की उपस्थिति, उपयुक्त वायुमंडल और ओजोन का आवरण बना रह सके। अंतरिक्ष से देखने पर पृथ्वी की सतह पर जल तथा भूमि से प्रकाश के परावर्तित होने के कारण वह नीली हरी प्रतीत होती है। इसका अपने अक्ष पर झुकाव पृथ्वी पर ऋतु परिवर्तन के लिए उत्तरदायी है। बच्चों, पृथ्वी का केवल एक ही उपग्रह है जिसे हम चंद्रमा कहते हैं। अब बात करते हैं मंगल या मार्स की। यह अगला ग्रह जो पृथ्वी की कक्षा के बाहर का पहला ग्रह है, मंगल है। यह हल्का रक्ताभ लाल प्रतीत होता है, इसलिए इस ग्रह को लाल ग्रह भी कहते हैं। मंगल के दो छोटे प्राकृतिक उपग्रह हैं, बृहस्पति या जुपिटर। यह सौर परिवार का सबसे बड़ा ग्रह है। यह ग्रह इतना बड़ा है कि इसमें लगभग 1300 पृथ्वियां भीतर रखी जा सकती हैं। परंतु बृहस्पति का द्रव्यमान पृथ्वी के द्रव्यमान का लगभग 318 गुना है। यह अपने अक्ष पर अत्यधिक तीव्र गति से घूर्णन करता है। बृहस्पति के बाद आता है शनि या सैटर्न। बृहस्पति के परे रंग में पीला सा प्रतीत होता हुआ सैटर्न है। इस ग्रह के रमणीय वलय इसे सौर परिवार में अद्वितीय बनाते हैं। यह वलय नंगी आंखों से दिखाई नहीं देता। आप छोटे दूरदर्शक के द्वारा इसका प्रेक्षण कर सकते हैं।
शनि के भी बहुत से प्राकृतिक उपग्रह हैं। शनि के बारे में एक रोचक बात यह है कि सभी ग्रहों में से यह सबसे कम सघन है। इसका घनत्व जल के घनत्व से भी कम है। आखिरी दो ग्रह हैं यूरेनस और नेपच्यून। ये सौर परिवार के बाह्यतम ग्रह हैं और इन्हें केवल बड़े दूरदर्शकों की सहायता से ही देखा जा सकता है। शुक्र की भांति यूरेनस भी पूर्व से पश्चिम दिशा में घूर्णन करता है। इसकी विलक्षण विशेषता इसका अत्यधिक झुका हुआ घूर्णन अक्ष है। बच्चों, सौर परिवार के पहले चार ग्रह बुध, शुक्र, पृथ्वी और मंगल अन्य ग्रहों की तुलना में सूर्य के अत्यंत निकट हैं, इसलिए इन्हें आंतरिक ग्रह कहते हैं। वह ग्रह जो सूर्य से काफी दूर हैं, जैसे कि बृहस्पति, शनि, यूरेनस और नेपच्यून आंतरिक ग्रहों की तुलना में अत्यधिक दूर हैं और इन्हें बाह्य ग्रह कहा जाता है। आइए बच्चों, अब हम पढ़ते हैं क्षुद्र ग्रह एवं धूमकेतु के बारे में। ग्रहों के अतिरिक्त सूर्य की परिक्रमा करने वाले कुछ अन्य पिंड भी हैं। यह भी सौर परिवार के सदस्य ही हैं। आइए इनके बारे में जानकारी लेते हैं। सबसे पहले है क्षुद्र ग्रह या एस्टेरॉइड्स। मंगल तथा बृहस्पति की कक्षाओं के बीच काफी बड़ा अंतराल है। इस अंतराल में बहुत सारे ऐसे छोटे-छोटे पिंड उपस्थित हैं जो सूर्य की परिक्रमा करते हैं। इन्हें क्षुद्र ग्रह या एस्टेरॉइड्स कहा जाता है और इन्हें केवल बड़े दूरदर्शकों की सहायता से ही देखा जा सकता है। धूमकेतु या कॉमेट्स। धूमकेतु भी हमारे सौर परिवार के सदस्य हैं। ये अत्यंत परवलयीय कक्षाओं में सूर्य की परिक्रमा करते हैं, परंतु इनका सूर्य का परिक्रमण काल सामान्यतः काफी अधिक होता है। धूमकेतु चमकीले सिर और लंबी पूंछ वाले होते हैं। जैसे जैसे कोई धूमकेतु सूर्य के समीप आता जाता है, इसकी पूंछ आकार में बढ़ती जाती है।
किसी धूमकेतु की पूंछ सदैव ही सूर्य से परे होती है। ऐसे बहुत से धूमकेतु ज्ञात हैं जो समय-समय पर एक निश्चित काल अंतराल पर दृष्टिगोचर होते हैं। हैलीज कॉमेट एक ऐसा ही धूमकेतु है जो लगभग हर छिहत्तर वर्ष के अंतराल में दिखाई देता था। इसे सन 1986 में पिछली बार देखा गया था। अब बात करते हैं उल्काएँ तथा उल्कापिंड की। बच्चों, रात्रि के समय जब आकाश साफ हो और चंद्रमा भी ना दिखाई दे रहा हो तो आप कभी-कभी आकाश में प्रकाश की एक चमकीली सी धारी देख सकते हैं। इसे हम लोग शूटिंग स्टार या टूटता हुआ तारा भी कहते हैं। यद्यपि ये तारा नहीं है, इन्हें उल्का कहते हैं। उल्का सामान्यतः छोटे पिंड होते हैं जो यदा कदा पृथ्वी के वायुमंडल में प्रवेश कर जाते हैं। उस समय इनकी अति उच्च चाल होती है और वायुमंडलीय घर्षण के कारण ये तप्त होकर जल उठते हैं और चमक के साथ शीघ्र ही वाष्पित हो जाते हैं। यही कारण है कि प्रकाश की चमकीली धारी अति अल्प समय के लिए ही दृष्टिगोचर होती है। कुछ उल्काएँ आकार में इतनी बड़ी होती हैं कि पूर्णतः वाष्पित होने से पूर्व ही वे पृथ्वी पर पहुँच जाती हैं। वह पिंड जो पृथ्वी पर पहुँचते हैं उल्का पिंड कहलाते हैं। उल्का पिंड वैज्ञानिकों को उस पदार्थ की प्रकृति को खोज करने में सहायता करते हैं जिनसे सौर परिवार बना है। आइए बच्चों, अब हम कृत्रिम उपग्रह के बारे में पढ़ते हैं। बच्चों, हमारी पृथ्वी के बहुत से कृत्रिम उपग्रह हैं जो पृथ्वी की परिक्रमा कर रहे हैं। कृत्रिम उपग्रह मानव निर्मित होते हैं। इनका प्रमोचन पृथ्वी से किया जाता है। ये पृथ्वी के प्राकृतिक उपग्रह अर्थात चंद्रमा की तुलना में कहीं अधिक निकट रहकर पृथ्वी की परिक्रमा करते हैं। भारत ने बहुत से कृत्रिम उपग्रहों का निर्माण और प्रमोचन किया है। आर्यभट्ट भारत का प्रथम कृत्रिम उपग्रह था। कुछ अन्य भारतीय उपग्रह हैं INSAT, I R S, Kalpana one और एडुसेट।
कृत्रिम उपग्रहों के बहुत से व्यवहारिक अनुप्रयोग हैं। इनका उपयोग मौसमों की भविष्यवाणी करने, रेडियो तथा टेलीविज़न संकेतों के प्रेषण में किया जाता है। इनका उपयोग दूरसंचार तथा सुदूर संवेदन के लिए भी होता है। चलिए बच्चों, अब हम देखते हैं कि हमने क्या-क्या पढ़ा। तारे अपना प्रकाश उत्सर्जित करने वाले खगोलीय पिंड हैं और हमारा सूर्य भी एक तारा है। चंद्रमा पृथ्वी का प्राकृतिक उपग्रह है। चंद्रमा पर ना तो वायुमंडल है और ना ही जल। कृत्रिम उपग्रहों का उपयोग मौसम की भविष्यवाणी, दूरसंचार और सुदूर संवेदन के लिए किया जाता है। तारे पूर्व से पश्चिम की ओर चलते हैं और पृथ्वी पश्चिम से पूर्व की ओर घूमती है। ध्रुव तारा एक ऐसा तारा है जो पृथ्वी के अक्ष की दिशा में स्थित है। सप्तऋषि, ओरायन और कैसियोपिया तारामंडल के उदाहरण हैं। चलिए बच्चों, अब हम कुछ प्रश्न देखते हैं और मुझे उम्मीद है कि आपको इनके उत्तर आते होंगे। सौर परिवार का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? आपके ऑप्शंस हैं मंगल या बृहस्पति। जी हाँ, बृहस्पति सौर परिवार का सबसे बड़ा ग्रह है। पृथ्वी ही एक ऐसा ग्रह है जहां पर जीवन संभव है। यह स्टेटमेंट सही है या गलत? बिल्कुल सही है, क्योंकि पृथ्वी ही एक ऐसा ग्रह है जहां पर जीवन उपस्थित है। पहचाने जाने योग्य आकृतियों वाले तारों के समूह को क्या कहते हैं? तारामंडल या वायुमंडल? जी हाँ बच्चों, तारामंडल। चलिए अब जरा देखते हैं कि ये क्या है। इनसेट, मंगल ग्रह और सप्तऋषि, इनका हमें मिलान करना है तारामंडल, लाल ग्रह और कृत्रिम उपग्रह के साथ। जी हाँ, इनसेट कृत्रिम उपग्रह है। मंगल ग्रह लाल रंग का या रक्ताभ होता है और सप्तऋषि एक तारामंडल है।
तो बच्चों, था ना ये अध्याय बहुत इंटरेस्टिंग। ग्रहों के बारे में जानना और समझना हमेशा से हमारे लिए एक रोचक तथ्य रहा है। तो मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको ये अध्याय अच्छी तरह समझ में आया होगा। तो बच्चों, आप पढ़ते रहिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। इसी के साथ मिलते हैं अगले अध्याय के साथ। नमस्कार।